नमस्कार दोस्तों, कथा मंथन में आपका स्वागत है। कथा मंथन में आज की कहानी है तगादा, लेखक मुंशी प्रेमचंद। सेठ चेतराम ने स्नान किया, शिवजी को जल चढ़ाया, दो दाने का मिर्च दबाए और लोटे पानी पिया, सोटा लेकर तगादे पर चले। सेठ जी की उम्र कोई पचास, सिर के बाल झड़ गए और खोपड़ी ऐसी साफ सुथरी निकल आई जैसे उसर खेत। आंखें थी छोटी लेकिन बिल्कुल गोल। चेहरे के नीचे पेट था और पेट के नीचे टांगें, मानो किसी पीपे में दो मेखे गाड़ दी गई हों। लेकिन यह खाली पीपा नहीं था, जिसमें सजीवता और कर्मशीलता कूट कूट कर भरी हुई थी। किसी बाकीदार असामी के सामने इस पीपे का उछलना, कूदना और पैतरे बदलना देखकर किसी नट की चिगिया भी लज्जित हो जाती। ऐसी आंखें लाल पीली करते, ऐसे गरजते कि दर्शकों की भीड़ लग जाती। उन्हें कंजूस तो कहा नहीं जा सकता, क्योंकि वे जब वह अपनी दुकान पर होते तो हर एक भिखमंगे के सामने एक कौड़ी फेंक देते। हाँ, उस समय उनके माथे पर कुछ ऐसा बल पड़ जाता और आंखें कुछ ऐसी प्रचंड हो जाती कि भिखारी फिर लौटकर उनकी दुकान पर ना आता। जलपान करने के बाद संध्या तक वह बराबर तगादा करते रहते थे। इससे एक तो घर का भोजन बचता था, दूसरे असामियों के माथे दूध, पूरी, मिठाई आदि पदार्थ खाने को मिल जाते थे। एक वक्त का भोजन बच जाना कोई साधारण बात तो थी नहीं। एक भोजन एक आना भी रख लें तो केवल इसी मद में अपने तीस वर्षों की महाजनी जीवन में उन्होंने आठ सौ रुपये बचा लिए और फिर लौटते समय दूसरी बेला के लिए दूध, दही, तेल, तरकारी, उपले, ईंधन मिल जाते थे। बहुधा संध्या का भोजन भी ना करना पड़ता था, इसलिए तगादे से ना चुकते थे। आसमान फटा पड़ता था, आग बरस रही हो, आंधी आए, पर सेठ जी प्रकृति के अटल नियम की भांति तगादे पर जरूर निकल जाते। सेठानी ने पूछा, भोजन नहीं करोगे? नहीं, सांझ का आने पर देखा जाएगा, कहकर सेठ जी निकल गए। सेठ जी के एक किसान पर पाँच रुपये पाते थे। छः महीने से दुष्ट ने सूद ब्याज कुछ न दिया था और न कभी कोई सौगात लेकर हाजिर हुआ। उसका घर तीन कोस से कम ना था, इसलिए सेठ जी टालते आते थे। आज उन्होंने उसी गांव में चलने का निश्चय कर लिया। आज बिना दुष्ट से रुपए लिए ना मानूंगा, चाहे कितना ही रोए घिघियाए, मगर इतनी लंबी यात्रा पैदल करना निंदास्पद लगता। लोग कहेंगे नाम बड़े और दर्शन छोटे, कहलाने को सोट सेठ और चलते हैं पैदल। इसलिए मंथर गति से इधर उधर ताकते राहगीरों से बात करते चलते जाते थे, ताकि लोग यह समझे कि वायु सेवन करने जा रहे हैं। सहसा एक खाली इक्का उनकी तरफ आता हुआ मिल गया। इक्केवान ने पूछा, कहाँ लाला, कहाँ जाना है? जाना तो कहीं नहीं है, दो परग है, लेकिन लाओ बैठ जाऊं। इक्के वाले ने चुभती हुई आंख से सेठ जी को देखा और सेठ जी ने अपनी लाल आंखों से उसे घूरा।
दोनों समझ गए कि आज लोहे के चने चबाने पड़ेंगे। इक्का चला। सेठ जी ने पहला वार किया, कहाँ घर है मियाँ साहब? घर कहाँ है हजूर, जहाँ पड़ रहा हूँ वही घर है। जब घर था तब था, अब तो बेघर बेदर हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि बेपर हूँ, तकदीर ने पर काट लिए, लंडूरा बनाकर छोड़ दिया। मेरे दादा नवाबी में चकलेदार थे हजूर, सात जिले के मालिक, जिसे चाहे तो दम कर दे, फांसी पर लटका दे। निकलने के पहले लाखों की थैलियाँ नज़र चढ़ जाती थीं। सब दिनों का फेर है। सेठ जी को हाथ मिलाते ही मालूम हो गया पक्का फिकैता अखाड़ेबाज, इससे पेश पाना मुश्किल है। पर अब कुश्ती तो हो ही गई थी, अखाड़े में उतर भी पड़े थे। बोले, अब तो यह बादशाही घराने के हो, सूरत ही गवाही देती है। दिनों का फेर है भाई, सब दिन बराबर नहीं जाते हमारे यहाँ, इसलिए तो लक्ष्मी को चंचला कहते हैं। पर तुम्हारे लिए तो दादा ने खूब रुपए छोड़े होंगे। अरे सेठ, उस दौलत का हिसाब था, ना जाने कितने तहखाने भरे थे, भोरों में सोने चांदी डे, डेले रखे थे, ज्वारा टोकरियों से भरे पड़े थे, एक एक पत्थर पचास पचास लाख का, चमक ऐसी कि चिराग को मात दे दे। मगर तकदीर भी तो कोई चीज़ है, इधर दादा का चालीसवां हुआ, उधर नवाबी बुर्द हुई, सारा खजाना लुट गया। फिर भी मेरे गुजर भर को उन्होंने बहुत छोड़ा। अगर हिसाब किताब से रहता तो आज भला आदमी होता, लेकिन रईस का बेटा तो रईस ही होता है। एक बोतल चढ़ाकर बिस्तर से उठता था, रात रात भर मुजरे होते थे, क्या जानता था एक दिन ठोकर खानी पड़ेगी। सेठ बोले, अल्लाह मियाँ का शुक्र करो भाई, ईमानदारी से अपने बाल बच्चों की परवरिश तो करते हो ना, नहीं तो हमारे तुम्हारे कितने ही भाई रात दिन कुकर्म करते रहते हैं, फिर भी दाने दाने को मोहताज। ईमान की सलामती चाहिए, नहीं दिन तो सभी के कट जाते हैं। दूध रोटी खाकर कटे तो क्या, सूखे चने चबाकर कटे तो क्या, बड़ी बात तो ईमान है। मुझे तो तुम्हारी सूरत देखते ही मालूम हो गया कि तुम नीयत के साफ सच्चे आदमी हो। ठीक कहा सेठ जी आपने, इक्के वाला बोला, ईमान सलामत रहे तो सब कुछ। आप लोगों से चार पैसे मिल जाते हैं, वही बाल बच्चों को खिला पिलाकर पड़ा रहता हूँ। सेठ जी बोले, बड़ा कारसाज है खान साहब, तुम्हारी कमाई में हमेशा बरकत होगी, भगवान की कृपा रही। इक्के वाला बोला, आपकी मेहरबानी चाहिए। सेठ बोले, भगवान की मेहरबानी चाहिए, तुमसे खूब भेंट हो गई। मैं इक्के वालों से बहुत घबराता हूँ, लेकिन अब मालूम हुआ अच्छे बुरे सभी जगह होते हैं। तुम जैसा सच्चा दीनदार आदमी मैंने नहीं देखा, कैसी साफ तबीयत पाई है। वाह। सेठ जी की ये लच्छेदार बातें सुनकर इक्के वाला समझ गया कि यह महाशय पड़ले सिरे के बैठक बाजे, यह सिर्फ मेरी तारीफ करके मुझे चकमा देना चाहते हैं। अब और किसी पहलू में अपना मतलब निकालना चाहिए। इनकी दया से तो कुछ ले मरना मुश्किल है, शायद इससे भय से कुछ ले मरूं। बोला, मगर लाला यह ना समझिए कि मैं जितना सीधा हूँ और नेक नज़र आता हूँ, लेकिन हूँ नहीं।
बुरू के साथ मैं पक्का बदमाश हूँ, या यूँ कहिए आपकी जूतियाँ सीधी कर दूँ, लेकिन किराए के मामले में किसी के साथ रियायत नहीं करता। और करूँगा तो खाऊंगा क्या? सेठ जी ने समझा इक्के वाले को हत्थे चढ़ा लिया। अब यात्रा निर्विघ्न निःशुल्क समाप्त हो जाएगी। लेकिन यह आलाप सुना तो कान खड़े हो गए। बोले, भाई रुपए पैसे के मामले तो मैं किसी से रियायत नहीं करता, लेकिन कभी कभी जब यार दोस्तों का मामला पड़ता है तो झक मारकर दबना ही पड़ता है। तुम्हें भी तो कभी कभी बल खाना पड़ता होगा। इक्के वाले ने रूखेपन से कहा, मैं किसी के साथ मुरव्वत नहीं करता। मुरव्वत सबक तो उस्ताद ने पढ़ाया ही नहीं। मजाक है क्या? एक पैसा दबा ले घरवाली तक को तो मैं पैसा देता नहीं, तो दूसरों की बात ही क्या। और इक्के वाले अपने महाजन की खुशामद करते हैं, दरवाजे पर खड़े रहते हैं, पर महाजन को भी तो यह दत्ता पता सब मेरे नाम को रोते हैं। रुपए लिए साफ डकार गया, तब भी देखो वो मुझे कुछ नहीं कह सकते। सेठ जी को मानो जूड़ी चढ़ गई। समझ गए ये शैतान बिना पैसे लिए ना मानेगा। जानते कि बेपत्ती गले पड़ेगी तो भूल करके भी इक्के पे पाँव न रखते। इतनी दूर पैदल चलते कौन से पैर टूट जाते। अगर इस तरह रोज पैसे देने पड़े तो फिर हो दे गया लेन देन का चुका। सेठ जी भक्त जीव थे। शिव जी को जल चढ़ाने में जब से होश संभाला एक नागा नहीं किया। क्या भक्त वत्सल शंकर भगवान इस अवसर पर मेरी सहायता ना करेंगे? इष्ट देव का सुमिरन करके बोले, खां साहब और किसी से चाहे ना दबो, पर पुलिस से तो दबना ही पड़ता है। इक्के वाले ने कहका मारा, कभी नहीं साहब, उल्टे उन्हें कुछ ना कुछ वसूल करता हूँ उनसे मैं। जहाँ कोई शिकार मिला झट सस्ते भाड़े बैठाता हूँ और थाने पहुँचा देता हूँ। किराया भी मिल जाता है और इनाम भी। क्या मजाल की कोई बोल सके। अभी तक लाइसेंस नहीं लिया आज तक। लाइसेंस मजे में सदर में इक्का दौड़ाता हूँ, कोई साला चूं तक कर जाए। मेले ठेलों में भी खूब बन जाती है, अच्छे अच्छे माल चुनकर कोतवाली पहुँचाता हूँ। फिर कौन है जो मेरे सामने ठहर सके। सेठ जी को रोमांच होया। हाथ में एक सोटा था, पर उसका व्यवहार करने की शक्ति उनमें अभाव थी। आज भूरे फंसे, ना जाने किस मनहूस का मुंह देखकर घर से चले थे कि यह दुष्ट से उलझ पड़े। दस पाँच दिन हल्दी सौट पीना पड़े। अब तो कुशल इसी में है कि यहीं उतर जाऊं तो बच जाए। भीगी बिल्ली बनकर बोले, अच्छा अब रोक लो खां साहब, मेरा गांव हो गया। बोले, तुम्हें क्या दे दूं? इक्के वाले ने घोड़ी को एक चाबुक और लगाया। निर्दयता से बोला, मजूरी लो भाई, तुमको ना बैठाया होता तो तीन तीन सवारी बैठा लेता, तीनों चार चार आने भी देते तो बारह आने हो जाते, तुम आठ ही आने दे दो। सेठ जी की तो पदिया बैठ गई। इतनी बड़ी रकम उन्होंने उम्र भर इस मद में नहीं खर्च की थी, इतनी सी दूर के लिए इतना किराया वह किसी तरह नहीं दे सकते थे। मनुष्य के जीवन में एक ऐसा अवसर भी आता है जब परिणाम की उसे चिंता नहीं रहती। सेठ जी के जीवन में यह ऐसा ही अवसर था। अगर आने दो आने की बात होती तो खून का घुट पीकर रह जाते, लेकिन आठ आने उनके लिए इसका द्विगुण एक कलदार था। अगर तू तू मैं मैं हाथापाई की नौबत आए तो वह भी करने को तैयार थे। यह निश्चय करके वह दृढ़ता के साथ बैठे रहे। सहसा सड़क के किनारे एक झोपड़ा नजर आया। इक्का रुक गया। सेठ जी उतर पड़े और कमर से दुअन्नी निकालकर इक्के वान की ओर बढ़ाई।
इक्के वान ने सेठ जी के तेवर देखे तो समझ गया ताव बिगड़ गया, चाशनी कड़ी होकर कठोर हो गई, अब तो यह दांतों से भी ना लड़ेगी, इसे चुबलकर मिठास का आनंद लिया जा सकता है। नम्रता से बोला, मेरी ओर से इसकी रेवड़ियाँ लेकर बाल बच्चों को खिला दीजिएगा, अल्लाह आपको सलामत रखे। सेठ जी ने एक आना और निकाला और बोले, बस अब जबान ना हिलाना, एक कौड़ी भी बेसी ना दूंगा। नहीं मालिक, आप ही ऐसा कहेंगे तो हम गरीबों के बाल बच्चे कहाँ से पलेंगे, हम लोग भी आदमी पहचानते हैं हुजूर। इतने में झोपड़ी में से एक स्त्री गुलाबी साड़ी पहने पान चबाती हुई निकल आई और बोली, आज बड़ी देर लगाई। यकायक सेठ जी को देखकर, अच्छा आज लाला जी तुम्हारे इक्के पर थे, फिर आज तुम्हारा मिजाज काहे को मिलेगा, एक चेहरेशाही तो मिली ही होगी, इधर बढ़ा दो सीधे। यह कहकर वह सेठ जी के समीप समीप आकर बोली, आराम से चरपैया पर बैठो लाला, बड़े भागते आज सवेरे सवेरे आपके दर्शन हुए। इसके वस्त्र मंद मंद महक रहे थे। सेठ जी का दिमाग ताज़ा हो गया। उसकी ओर कनखियों से देखा, औरत चंचल, बांकी, कटीली, तेज तर्रार थी। सेठानी जी की मूर्ति आंखों उड़ती थी। भद्दी, थल थल, पिल पिल, पैरों से बेवाइयों से फटी, कपड़ों से दुर्गंध उड़ती हुई। सेठ जी नाम मात्र को भी रसिक ना थे, पर इस समय आंखों से हार गए। आंखों को उधर से हटाने की चेष्टा करके चारपाई पर बैठ गए। अभी कोस भर की मंजिल और बाकी थी, इसका ख्याल उन्हें तनिक ना रहा। स्त्री एक छोटी सी पंखिया उठा लाई और सेठ जी को झलने लगी। हाथ की प्रत्येक गति के साथ सुगंध का एक झोंका सेठ जी को और उन्मत्त कर देता। सेठ जी के जीवन में ऐसा उल्लास कभी ना अनुभव हुआ था। उन्हें प्रायः सभी घृणा की दृष्टि से देखते थे। उसके हाथ से पंखियाँ उन्होंने छीन ली चाहिए, तुम्हें कष्ट होगा, लाओ मैं खुद झल लूँ। यह कैसी बात है लाला जी, आप हमारे दरवाजे पर आए हैं, क्या इतनी खातिर भी ना करने दीजिएगा? और हम किस लायक है, इधर कहीं दूर जाना है, अब तो बहुत देर हो गई, कहाँ जाइएगा? सेठ जी ने पापी आंखों को फेर कर और पापी मन को दबाकर कहा, यहाँ से थोड़ी दूर पर एक गांव है, वहीं जाना है, सांझ को इधर से ही लौटूंगा। सुंदरी ने प्रसन्न होकर कहा, फिर आज यहीं आइएगा, सांझ को फिर कहाँ जाइएगा? एक दिन घर के बाहर की हवा भी खाइए, फिर ना जाने कब मुलाकात हो। इक्के वाले ने आकर सेठ जी के कान में कहा, पैसे निकालिए तो दाने चारे का इंतजाम करूं। सेठ जी ने चुपके से अठन्नी निकाल कर दे दी। इक्के वाले ने फिर पूछा, आपके लिए कुछ मिठाई लेता हूँ या आपके लायक मिठाई यहाँ क्या मिलेगी, पर मुंह मीठा तो हो जाएगा। नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, हाँ बच्चों के लिए चार आने की मिठाई लिवाते लाना। चवन्नी निकालकर सेठ जी ने उसके सामने ऐसे गर्व से फेंकी मान मानो इसकी उनके सामने कोई हकीकत ही नहीं हो। सुंदरी के मुंह का भाव तो देखना चाहते थे, पर डरते थे कि कहीं यह न समझे लाला चवन्नी दे रहे हैं, मानो किसी को मोल ले रहे हों। इक्के वाला चवन्नी उठाकर जा ही रहा था कि सुंदरी ने कहा, सेठ जी को चवन्नी लौटा दो। उठ लपक कर उठा ली, शर्म नहीं आती है, मुझसे रुपया लो, आठ आने की ताज़ी मिठाई बनवा कर लाओ। उसने रुपया निकाल कर फेंका। सेठ जी तो मानो लज्जा के मारे गड़ गए। इक्के वान की भटियारिन जिसकी टके की भी औकात नहीं, इतनी खातिरदारी करे कि उनके लिए पूरा रुपया निकाल कर दे दे, यह भला कैसे रह सह सकते हैं। बोले, नहीं नहीं, यह नहीं हो सकता, तुम अपना रुपया रख लो, मैं रुपया देता हूँ, यह लो आठ आने की ले आना। इक्केवान तो उधर मिठाई और दाना चाने की फिक्र में चला। इधर सुंदरी ने सेठ से कहा, वह तो अभी देर में, जरा देर में आएगा लाला, तब तक पान तो खाओ। पर यहाँ तो कोई तंबोली नहीं है, मेरे लगाए पान तंबोली के पानों से भी खराब होंगे। सेठ जी ने लज्जित होकर कहा, नहीं नहीं, यह बात नहीं है, तुम मुसलमान हो ना, खुदा की कसम इसी बात पर मैं तो मैं तुम्हें पान खिलाकर ही छोड़ूंगी। यह कहकर उसने पानदान से एक बीड़ा निकाला और सेठ जी की तरफ चली। सेठ जी ने एक मिनट तक तो हाँ हाँ किया, फिर दोनों हाथ बढ़ाकर उसे हटाने की चेष्टा की, फिर जोर से दोनों ओठ बंद कर लिए और जब सुंदरी किसी तरह ना मानी तो सेठ जी अपना धर्म लेकर बेतहाशा भागे। सोटा वहीं चारपाई पर रह गया। बीस कदम पर जाकर आप रुक गए और हाँफ कर बोले, देखो इस तरह किसी का धर्म नहीं लिया जाता, हम लोग तुम्हारा छुआ पानी पी रहे तो धर्म भ्रष्ट हो जाए। सुंदरी ने फिर दौड़ाया, सेठ जी फिर भागे। इधर पचास की पचास वर्ष से उन्हें इस तरह भागने का अवसर न पड़ा था। धोती खिसक कर गिरने लगे, पर मगर इतना अवकाश ना था कि धोती बांध ले। बेचारे धर्म को कंधे पर रख के दौड़े चले जाते थे। ना मालूम कब कमर से रुपयों का बटुआ खिसक गया। जब एक पचास कदम पर फिर रुके, धोती ऊपर उठाई तो बटुआ नदारद। फिर पीछे मुड़कर देखा, सुंदरी हाथ में बटुआ लिए उन्हें दिखा रही थी और इशारे से बुला रही थी। मगर सेठ जी को धर्म रुपए से कहीं प्यारा था। दो चार कदम चले फिर रुक गए। यकायक धर्म बुद्धि ने डांट लगाई, थोड़े रुपए के लिए धर्म थोड़ी ना छोड़े देते हैं, रुपए बहुत मिलेंगे, धर्म कहाँ मिलेगा। यह सोचते हुए वह अपनी राह चले, जैसे कोई कुत्ता झगड़ालू कुत्तों के बीच से आहत दुम दबाए भाग जाता हो और बार बार पीछे फिरकर देख लेता हो, कहीं वे दुष्ट तो नहीं आ रही है।